दोस्तों, जैसा कि आप सभी का क्वेश्चन आ रहा था Gyre Network को लेकर के कि इसमें ना तो बाई सेल हो रहा है और ना ही यहाँ पे विड्रॉवल हो रहा है। तो Gyre Network में अगर आपने यहाँ पे साइन अप वगैरह किया है, यहाँ पे जो फ्री में स्पिन वगैरह मिलता है वो अगर आपने किया है तो आपको सबसे पहले एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है और यहाँ पे जो बाई सेल है वो इनेबल कर दिया गया है और विड्रॉवल क्या क्या अपडेट है वो भी हम आपको इस वीडियो में कवर करेंगे। तो जिन लोगों ने यहाँ पे साइन अप वगैरह किया था वो आराम से इस प्रोसेस को कर सकते हैं और जिन लोगों ने डिपॉजिट किया था उनका भी यहाँ पे हम सारा कुछ प्रोसेस बताएंगे। सीधे चलते हैं टॉपिक पे। मैं आलोक आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल Technical Alok में। आपका कोई क्वेश्चन है, क्वेरी है, फटाफट से कमेंट बॉक्स के थ्रू बताइए। चैनल पे नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे ही एप्लीकेशन आप अपडेट कर लेंगे उसके बाद आपको ओपन करना है और क्योंकि एप्लीकेशन जब अपडेट होता है तो यहाँ पे आप सभी को लॉगिन करना पड़ता है। तो लॉगिन में आपको आईडी और अपना यहाँ पे पासवर्ड डाल देना है और सिंपल तरीके से आपको एप्लीकेशन लॉगिन कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दो ऑप्शन आपको मिल रहे हैं और दो ऑप्शंस में जिन लोगों ने पहले अकाउंट बना लिया है तो आप लोगों को यहाँ पे लॉगिन करना है और जो लोग न्यू बनाना चाहते हैं वो यहाँ पे जा करके कर सकते हैं। और जो लोग न्यू अकाउंट बनाएंगे आप सभी को पता है कि यहाँ पे नेम वगैरह और कंट्री वगैरह सेलेक्ट करनी पड़ती है, रेफरल कोड डालना पड़ता है। अगर आप ये डालते हैं तो आपको कुछ कॉइन एक्स्ट्रा मिल जाते हैं। तो हम सीधा लॉगिन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आईडी और पासवर्ड आपको डाल देना। सबसे पहले ईमेल आईडी, यहाँ पे आपको पासवर्ड डालना है, यहाँ से आपको लॉगिन कर लेना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं इस अकाउंट में हमारा 48 ग्रे पड़ा हुआ है और यहाँ पे अब हमारा लॉगिन हो चुका है। अभी करंट की बात करते हैं तो लगभग दो लाख से ऊपर इनके यूजर्स हो चुके हैं। और यहाँ पे थोड़ा सा अगर आप नीचे आएंगे जो फ्री स्पिन आपको दिया जाता है वो यहाँ पे आपका शो हो रहा होगा। अब मान के चलिए आप इस पर जैसे ही क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे स्पिन करेंगे तो स्पिन करने के बाद आपको फ्री में यहाँ पे ग्रे कॉइन मिल जाते हैं। अब ये जो फ्री में यहाँ पे ग्रे कॉइन मिलते हैं ये आप तभी सेल कर सकते हैं जब आप यहाँ पे डिपॉजिट कर लेते हैं। अगर आप डिपॉजिट नहीं करते हैं तो ये आपके यहाँ पे सेल नहीं होते हैं। अब एक ग्रे कॉइन की अगर आप अभी कीमत की बात करते हैं तो लगभग यहाँ पे आप देखेंगे काफ़ी ज़्यादा है, यानी बारह से तेरह रुपये पंद्रह रुपये इतने समथिंग यहाँ पे पहुँच चुकी थी। लेकिन अब इसको मैं बताना चाहूँगा USDT में कन्वर्ट कर दिया गया है। यहाँ पे आप देखेंगे अब आपका जो आईएनआर वाला बैलेंस था यानी रुपये में जो यहाँ पे शो हो रहा था वो आपका अब USDT में शो होता है। अब USDT में शो होता है तो इसका मैं आपको एक रीजन और बताना चाहूँगा, यानी वर्ल्ड वाइड अब इसमें यहाँ पे विस्तार किया जा रहा है तो इस वजह से यहाँ पे USDT में इसको यहाँ पे कन्वर्ट किया गया है। लेकिन USDT में कन्वर्ट होने से हम लोगों को यहाँ पे प्रॉब्लम्स ये है कि एक परसेंट टी डी एस और यहाँ पे जो तीस परसेंट टैक्स होता है वो यहाँ पे पे करना पड़ेगा, क्योंकि जब आप जानते हैं USDT sell करेंगे तो किसी भी किसी ना किसी एक्सचेंज पे ही सेल करनी पड़ेगी। लेकिन उस कुछ और रास्ते हैं वो हम किसी अदर वीडियो में यहाँ पे देखेंगे किस तरीके से ये टैक्स नहीं लगेगा USDT sell करने से। लेकिन जो लोग यहाँ पे डिपॉजिट वगैरह करना चाहते हैं तो हम कहेंगे कि अगर आपके पास यहाँ पे ग्रे हैं तभी आप यहाँ पे डिपॉजिट करें, वरना डिपॉजिट बिल्कुल भी ना करें। यानी ग्रे हैं मतलब आपने स्पिन करके यहाँ पे काफ़ी ग्रे अर्न कर लिए हैं तो आप डिपॉजिट करें। अगर आपने यहाँ पे स्पिन करके कोई भी ग्रे वगैरह अर्न नहीं किया है तो आप यहाँ पे बिल्कुल भी डिपॉजिट ना करें। मैं आपको स्पष्ट तरीके से यहाँ पे बताना चाहूँगा। अब चलते हैं सीधे विड्रोवल और यहाँ पे जो यहाँ पे ये आपको देखने को मिल रहा है वॉलेट वाला सेक्शन, इस पे हम चलेंगे और इस पर जैसे ही आप जाते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे दो ऑप्शंस आपको मिलते हैं, एक डिपॉजिट का एक विड्रॉल का। अभी मैं आपको सेल करके दिखाऊंगा यहाँ पे जो ग्रे आपका पड़ा हुआ है वो कैसे सेल करना है। तो यहाँ पे मान के चलिए मैं डिपॉजिट पे क्लिक कर देता हूँ। डिपॉजिट पे जैसे ही क्लिक करूंगा तो यहाँ पे बताया जाता है कि जो यूएसडीटी आप डिपॉजिट करेंगे बेप ट्वेंटी एड्रेस ओनली होना चाहिए। अगर आपका बेप ट्वेंटी है तभी आप यहाँ पे डिपॉजिट कर सकते हैं। अब मान के चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पे आपका एक यूएसडीटी का एड्रेस जनरेट किया जाता है, यानी वॉलेट का एक एड्रेस जनरेट किया जाता है, उस पर आप आराम से यहाँ पे कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप देखेंगे ये मेरा वॉलेट एड्रेस यहाँ पे जनरेट हो चुका है, इस पर मैं चाहूँ तो यहाँ पे कर सकता हूँ डिपॉजिट। लेकिन अब मैं यहाँ से बाहर चलूँगा और बाहर चलने के बाद में यहाँ पे जो विड्रॉल का ऑप्शन आपको मिला है इसका यूज केस आपको बताऊंगा। आप लोग अगर सेल करना चाहते हैं तो मैं आपको बताना चाहूँगा लगभग, क्योंकि मैंने काफ़ी समय पहले से यूज़ कर रहा हूँ तो मेरा यहाँ पे लगभग डिपॉजिट था फंड और अच्छा खासा डिपॉजिट था, वहाँ पे मुझे स्टेकिंग की इनकम मिल रही थी। तो वहाँ पे मैंने क्या किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं तीस यूएसडीटी का लगभग यहाँ पे सेल भी कर दिया है कॉइन। और यहाँ पे बताना चाहूँगा जो लोग सेल करना चाहते हैं उनको सबसे पहले यहाँ पे डिपॉजिट करना पड़ता है। अब देखिए कैसे सेल करना है। मान के चलिए आप सेल करना चाहते हैं, आपने डिपॉजिट भी कर लिया, तो ये जो आपका टोटल इनकम वाला ऑप्शन है इसी पे जब जैसे ही आप क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख पाएंगे चार कॉइन मेरे पड़े हुए हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं क्या करूँगा, ये जो सेल वाला ऑप्शन मिल रहा है इस पर मैं क्लिक कर दूंगा सिंपल तरीके से। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे बताता है कि कितना फंड आप करना चाहते हैं। ग्रे में यहाँ पे डाल सकते हैं, यहाँ पे यूएसडीटी में शो होगा। मैं यहाँ पे कर देता हूँ हंड्रेड परसेंट। सही मैं इसको हंड्रेड परसेंट कर दूंगा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसकी जो कीमत है लगभग एक यूएसडीटी के समथिंग पहुंच जाती है। और यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा क्योंकि यहाँ पे 4.48 लिखा हुआ है और अगर यहाँ पे मैं 4.47 लिख दूंगा तो आराम से सेल हो जाएगा। आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे जो फीस ली जाती है 0.25% यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे अभी दिखा था इनसफिशियंट फंड, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे जो 48 लिखा था 47 कर देंगे। जैसे ही 47 करके और सबमिट पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आराम से ये सेल हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं your quantity has been sold successful, यानी आप बेच दिया है, आपका सक्सेसफुल यहाँ पे सेल हो गया है कॉइन। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जो तीस यूएसडीटी के समथिंग फंड पड़ा था वो यहाँ पे इकतीस यूएसडीटी के समथिंग यहाँ पे फंड हो चुका है। अब मैं क्या करूंगा, यहाँ से जो विड्रॉवल वाला ऑप्शन है उसको भी यूज करूंगा। तो जैसे ही आप वॉलेट वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये वाला जो वॉलेट का ऑप्शन है इस पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे विड्रॉवल डिपॉजिट दो ऑप्शन मिल जाते हैं, लेकिन विड्रॉवल के लिए आपको पिन बनाना पड़ता है, तो पिन भी आप आराम से बना सकते हैं। विड्रॉवल पे हम क्लिक करेंगे, जैसे ही विड्रॉवल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिखा आता है करंटली होल्ड, यानी आप इस समय विड्रॉवल नहीं कर सकते हैं। अब विड्रॉवल का क्या प्रोसेस है, इसीलिए मैं आपसे बोल रहा हूँ कि आप सेल करके यहाँ पे रख लें। विड्रॉवल कुछ टाइम में जैसे ही यहाँ पे इनेबल होता है एक से दो दिन में आराम से आप यहाँ पे किसी भी एक्सचेंज में और जहाँ भी आपका वॉलेट वगैरह है, ट्रस्ट वॉलेट, मेटामास्क वॉलेट, किसी में भी अगर आप ले जाना चाहते हैं तो ले जा सकते हैं। सिंपल प्रोसेस यहाँ पे आपको मिल जाएगा और आगे का जो भी प्रोसेस बताया जाएगा इनकी तरफ से वो हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। विड्रॉवल करते समय आपको यहाँ पे फोर डिजिट का एक पिन डालना पड़ता है। पिन कैसे आपको बनाना है वो इस वीडियो में भी कवर कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको सिंपल तरीके से इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे चेंज पासवर्ड का है, अगर आप पासवर्ड वगैरह चेंज करना चाहते हैं यहाँ से कर सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं क्रिएट विड्रॉवल पिन, अगर आप विड्रॉवल करना चाहते हैं तो यहाँ पे ये पिन आपको क्रिएट करना ही करना पड़ेगा। यहाँ पे ग्रेट ट्रांजेक्शन्स जो बाई सेल वगैरह होते हैं, यहाँ पे बैंक वगैरह अगर आप ऐड करना चाहते हैं तो बैंक ऐड कर सकते हैं। लेकिन हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो ये ऑप्शन है इस पर ही चलेंगे, यानी create withdrawal pin. Create withdrawal pin पे जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, सबसे पहले आपको न्यू पिन डालना पड़ता है, ये आप देख सकते हैं। और यहाँ पे आपको कन्फर्म पिन डालना पड़ता है, यानी फोर डिजिट का, जैसे आप मान के चलिए वन टू थ्री फोर, यानी आप जो भी बनाना चाहते हो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो आपने यहाँ पे डाल दिया फोर डिजिट का पिन यहाँ पे, ठीक है। और वही पिन आप जैसे ही यहाँ पे डालने के बाद इस पर सबमिट पे क्लिक करेंगे, आपका सक्सेसफुल पिन बन जाएगा। मैं यहाँ पे आपके सामने ही क्रिएट करके दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं दोनों ऑप्शंस में हमने पिन सबमिट कर दिया है और यानी फिल कर दिया है। और सबमिट पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिख करके आएगा विड्रॉवल पिन जनरेटेड सक्सेसफुली, यानी आपका जो विड्रॉवल पिन है वो यहाँ पे सक्सेसफुल बन चुका है। इसी तरीके से यहाँ पे प्रोसेस जो होते हैं वो हमें करने होते हैं। अब आपका विड्रॉवल का जो क्वेश्चन है जल्द ही यहाँ पे सॉल्व होने वाला है, यानी विड्रॉवल यहाँ पे इनेबल होने वाला है। अब आईएनआर में अगर ये कन्वर्ट कर देते हैं तो और अच्छा रहेगा, यानी यहाँ से जो यूएसडीटी है आप आईएनआर में ले जा सकते हैं, ये ऑप्शन इनेबल होता है तो और अच्छा रहेगा। लेकिन अगर यूएसडीटी में ही करते हैं तो यूएसडीटी में भी हम सब लोग यहाँ पे विड्रॉवल कर पाएंगे जल्दी। तो उसके रिगार्डिंग जल्द ही हम आप सभी को अपडेट प्रोवाइड करेंगे। अभी अगर आपके इस प्रोजेक्ट के रिगार्डिंग कोई डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स के थ्रू बता सकते हैं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार। किसी अदर टॉपिक पर फिर भी आपसे मुलाकात। Thank you for watching.